नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज अठारह सितंबर दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। झुंझुनू जिले के उदयपुर वाटी शहर की धान सभा में नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने कहा कि राजस्थान में सरकार जाने वाली है। सरकार जाते जाते महंगाई राहत के नाम पर हमारा ईमान खरीदना चाहती है। इस ईमान में भी सरकार की बेईमानी है। वे उदयपुर वाटी के नजदीक बागोरा में parivartan sankap yatra के दौरान बतौर मुख्य वक्ता बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि सरकार को बहुत समय बाद याद आया कि महंगाई ज्यादा है। सरकार ने सौ यूनिट बिजली माफ करने की बात की है, लेकिन बिजली तारों से गायब हो गई। ये सिर्फ लूट और झूठ की सरकार है। ये नाती के बाड़े की सरकार है, लाल डायरी की सरकार है। सरकार में भ्रष्टाचार का तांडव हुआ। सचिवालय की अलमारी में फाइलें बिकती हैं। मोदी सरकार ने दो हज़ार चौबीस तक हर घर में पानी पहुंचाने के लिए पच्चीस हजार करोड़ रुपए राजस्थान में भेजे, लेकिन राजस्थान की सरकार बाईस हजार करोड़ रुपए का घोटाला कर डालती है। जैसलमेर जिले के रामदेवरा में स्थित करोड़ों लोगों की आस्था के प्रतीक बाबा रामदेव जी के छह सौ उनचालीसवें भादवा मेले का आगाज भादवा सूदी दूज से ब्रह्मा मुहूर्त में हुआ। भादवा मेले के आगाज के अवसर पर जिला कलेक्टर आशीष गुप्ता, एस पी विकास सांगवान और राव भोम सिंह तंवर सहित अन्य लोगों ने बाबा रामदेव जी की समाधि पर पंचामृत से अभिषेक किया और चादर चढ़ाकर पूजा अर्चना की। इस दौरान समाधि पर नई चादर चढ़ाई गई, साथ ही विभिन्न पुष्प मालाओं से समाधि का श्रृंगार किया गया। बाबा को मेवा, मिष्ठान और मिश्री का भोग लगाया गया। अतिथियों ने बाबा की समाधि पर चंवर ढुलाया और बाबा की जोत के दर्शन किए। इस अवसर पर पुजारियों की ओर से अतिथियों को बाबा का प्रसाद दिया गया और पवित्र झारी का जल आचमन करवाया गया। साथ ही बाबा रामदेव जी से खुशहाली की कामना की। मंगला आरती के बाद विधिवत रूप से मेले का आगाज हुआ। पहले दिन अल सुबह से ही मंदिर परिसर में श्रद्धालुओं की कतारें लग गई। सिरोही पोक्सो विशेष कोर्ट के विशेष जज अनूप कुमार पाठक ने एक मामले में फैसला सुनाते हुए नाबालिग से रेप के आरोपी को दोषी करार देते हुए बीस साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही पचास हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया है। लोक अभियोजक प्रकाश धवल के अनुसार पिंडवाड़ा थाने में वर्ष दो हज़ार उन्नीस में पीड़ित ने रिपोर्ट दर्ज करवाते हुए बताया कि उसकी नाबालिग बेटी को उसके घर के पास से बागदरी निवासी गोगाराम गरासिया बहलाकर ले गया, सूनी जगह ले जाकर उसके साथ दुष्कर्म किया। बेटी के घर लौटने के बाद उसकी मां को इस बारे में जब जानकारी मिली तो आरोपी के खिलाफ नामजद मामला दर्ज करवाया। पिंडवाड़ा पुलिस ने मामला दर्ज कर पीड़िता के साथ ही दुराचार के आरोपी को गिरफ्तार कर दोनों की मेडिकल जांच करवाई। दुष्कर्म की पुष्टि होने पर आरोपी को कोर्ट में पेश किया।
बारां जिले के अंता थाना इलाके में सोलह वर्षीय स्कूली छात्र harish ki hatya कर दी गई। छात्र का कोटा के एम बी एस अस्पताल में तीन दिन से इलाज चल रहा था। इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। हरीश के भाई दिनेश के अनुसार हरीश दसवीं कक्षा में पढ़ता था। उसके साथ क्लास में एक लड़की भी पढ़ती थी। राखी से एक दिन पहले हरीश ने उस लड़की से क्लास में राखी बंधवाई थी। ऐसे में हरीश ने लड़की को भी गिफ्ट के तौर पर कुछ दिया था। लड़की के पास गिफ्ट देख उसके भाई गलत समझ गए और तब से वह हरीश से रंजिश रखे हुए थे। चौदह सितंबर को हरीश खाना खाकर अपने दोस्त के साथ घूम रहा था। इसी दौरान लड़की के भाइयों फरहान और साहिल ने अपने साथियों के साथ मिलकर हमला कर दिया, जिससे हरीश को गंभीर चोट आई और इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। पुलिस मामले की जांच कर रही है। प्रदेश के कुछ जिलों में लगातार हो रही बारिश के चलते स्कूलों की छुट्टियां की गई हैं। जालोर और बांसवाड़ा जिलों में स्कूलों में अवकाश किया गया है। प्रदेश में जाते भादों में मानसून दोबारा सक्रिय हुआ है। राजस्थान के जालोर, बांसवाड़ा, सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़ जिलों में लगातार बारिश का दौर जारी है। इनमें जालोर और बांसवाड़ा में तेज बारिश के कारण जनजीवन भी अस्त व्यस्त हो गया है। जालोर में बीते चौबीस घंटे में अधिकतम बयालीस एम एम बारिश दर्ज की गई है, जहां जवाई बांध में लगातार पानी आ रहा है। साथ ही मौसम विभाग ने सोमवार को येलो अलर्ट जारी किया है। जिला कलेक्टर के आदेश पर मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी भैराराम ने जिले के सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल के साथ साथ आंगनबाड़ी केंद्रों में भी सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है। राज्यसभा सांसद kirodi lal meena ने कहा कि मैंने लगातार खान, जे जे एम, डी ओ I T घोटाले उजागर किए। मेरे दिए गए तथ्यों के आधार पर ही इन मामलों की जांच ई डी कर रही है। मैं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से मांग करता हूं कि वे इन घोटालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके ए सी बी से जांच करवाएं, आरोपियों की गिरफ्तारी करके कार्रवाई करें, वरना अगर ई डी ने कार्रवाई की तो आंच सी एम गहलोत तक भी आएगी। kirodi lal meena ने कहा कि गहलोत सरकार के राज में इनके मंत्री, विधायक, ब्यूरोक्रेट्स और इनके परिवार के लोगों ने जमकर प्रदेश की जनता को लूटा है। सी एम गहलोत खुद को गांधीवादी कहते हैं। अगर वे सच में ईमानदार हैं तो इन सब पर कार्रवाई करें, वरना खुद को गांधीवादी कहना बंद करें। चूरू की दुधवाखारा थाना पुलिस ने एन एच बावन पर नाकाबंदी के दौरान Marwar zero zero one eight gang के पांच शातिर बदमाशों को गिरफ्तार किया है। गैंग का एक सदस्य पिछले दिनों हथियार सहित सूरजगढ़ पुलिस के हाथ लगा था। इसके बाद से ही शातिर बदमाश इधर उधर छिपने का प्रयास कर रहे थे। पुलिस ने इनके पास से एक ब्लैक लग्जरी गाड़ी भी जब्त की है। थाना अधिकारी अलका बिश्नोई ने बताया कि पुलिस ने एन एच बावन पर दुधवाखारा स्टेशन के पास नाकाबंदी लगा रखी थी। इसी दौरान राजगढ़ की ओर से तेज रफ्तार से एक ब्लैक रंग की लग्जरी गाड़ी आ रही थी।
पुलिस ने गाड़ी में बैठे लोगों से पूछताछ कर जानकारी खंगाली, जिसमें सामने आया कि ये लोग हरियाणा के मारवाड़ जीरो जीरो वन एट के नाम से गैंग चला रहे हैं। पुलिस ने पिलानी झुंझुनू निवासी चौबीस वर्षीय मनोज कुमार जाट, सूरजगढ़ निवासी बाईस वर्षीय अनुज जाट, चौबीस वर्षीय दीपक जाट, हरियाणा बहल भिवानी निवासी चौबीस वर्षीय नरेंद्र जाट और बहल गोपालवास निवासी पच्चीस वर्षीय संजीव जाट को शांति भंग में गिरफ्तार किया है। बीकानेर के मुक्ता प्रसाद थाना क्षेत्र में एक नाबालिग ने चोरी की और उसकी मां ने चोरी के सामान को खुर्द बुर्द कर दिया। पड़ताल के बाद पुलिस ने नाबालिग बेटे और उसकी मां दोनों को हिरासत में लिया। नाबालिग को निरुद्ध किया। नौ सितंबर को चिरंजी लाल ने मुक्ता प्रसाद थाने में रिपोर्ट दी कि उसके घर से अज्ञात व्यक्ति सोने का हार, सोने की अंगूठी, रखड़ी, पायल, मंगलसूत्र, चांदी की चेन, चांदी के सिक्के चोरी कर ले गया। थानाधिकारी सुरेश कुमार के नेतृत्व में थाना स्तर पर गठित टीम ने एक किशोर को पकड़ा। नाबालिग से पूछताछ की तो उसने चोरी करना स्वीकार किया। जांच में पता चला कि नाबालिग की मां शांति देवी उर्फ काजल ने चोरी का सामान को खुर्दबुर्द कर दिया। ये परिवार विवेक बाल निकेतन के पास भाटों का बास के पास का रहने वाला है। पाली जिले में दो अलग अलग मामले में दो नाबालिगों से रेप करने के मामले में पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिनमें एक सहयोगी है। औद्योगिक थाने के एस एच ओ उदय सिंह ने बताया कि थाना क्षेत्र निवासी एक महिला ने रिपोर्ट दी कि उसकी सत्रह साल की बेटी को सोडों की ढाणी खैरवा निवासी तेईस साल का मितेश उर्फ मीठालाल भाट बहलाकर अपने साथ खैरवा की तरफ ले गया। सुनसान जगह पर उसे नशीला पदार्थ खिलाकर रेप किया। आरोपी बार बार उसे मिलने के लिए परेशान करने लगा और बदनाम करने की धमकी दी। परेशान होकर नाबालिग ने अपनी मां को सारी घटना बताई। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। इसी तरह औद्योगिक नगर थाना क्षेत्र से करीब चार महीने पहले करनी नगर निवासी बाईस साल का प्रकाश भाट सोलह साल की नाबालिग को शादी की नीयत से भगाकर ले गया। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने उसे दो दिन पहले जोजावर से दस्तयाब किया। मामले में नाबालिग के बयान पर रेप के आरोप में उसे गिरफ्तार किया है। सीकर जिले में चोर बंद मकान के ताले तोड़कर लाखों रुपए के जेवरात और हजारों की नकदी चोरी कर फरार हो गए। खंडेला थाने में तिरालीस वर्षीय झाबर सिंह ने बताया, वह अपने परिवार के साथ सीकर में रहता है। वह सलेदीपुरा में उनका पुश्तैनी मकान है जो पिछले काफी समय से बंद है। चोर मकान के मुख्य गेट का ताला तोड़कर अंदर घुसे। चोर घर में रखी अलमारी के ताले तोड़कर एक लाख से अधिक के सोने के जेवरात व हजारों रुपयों की नकदी चोरी कर ले गए। सूचना पर खंडेला थाना पुलिस मौके पर पहुंची और घटनास्थल का जायजा लिया।